जय हिंद दोस्तों, चाहे आप टीआरपी स्कैम का इस केस की बात कर लीजिए या फिर आप जो कई सारे सेलिब्रिटीज़ हमारे माल शाल बूटी शूटी के चक्कर में पड़े थे उन केसेस की बात कर लीजिए, व्हाट्सएप चैट्स ने एक बहुत अहम रोल निभाया था। और आज की डेट में जब हम बात करते हैं प्राइवेसी की, तो मुझे नहीं लगता कि व्हाट्सएप चैट्स भी अब कहीं से कहीं तक प्राइवेट रह गई हैं। तो इसीलिए आप भी जब अपने किसी ऐसे शख्स से बात करें जिसके ऊपर आपको संदेह हो, तो मेरा कहना यही होगा कि आप व्हाट्सएप पे भी उस तरह की कोई बात ना करें जिससे आप आगे चल के फंस सकते हैं। और आप कहेंगे कि भैया आज व्हाट्सएप के ऊपर इतना ज्ञान मैं आप लोगों को क्यों पेल रहा हूँ, तो जो केस निकल के सामने आया है वो भी दोबारा मुंबई महाराष्ट्र का ही आया है। परमवीर सिंह का एक WhatsApp Chat उन्होंने रिलीज़ करी है, जिसमें कि अब आपको डिटेल में बताते हैं इस आर्टिकल के माध्यम से। तो महाराष्ट्र गृह मंत्री ने किसे बुलाया, कैसे, किससे वसूली का टारगेट दिया, परमवीर सिंह की इसको लेकर पूरी WhatsApp Chat जो है वो सामने आ गई है। अब ये चैट मैं आपको इस वीडियो में पूरी बताऊंगा, क्योंकि चैट सार्वजनिक कर दी गई है, तो ऐसा नहीं कि मेरे को किसी सोर्स ने दी है, बाकायदा सार्वजनिक करी गई है ये चैट परमवीर सिंह के द्वारा ही। तो अब ये बात कुछ यूँ है कि मुंबई पुलिस कमिश्नर के पद से हाल ही में ट्रांसफ़र किए गए परमवीर सिंह ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर आरोप लगाया कि राज्य के गृह मंत्री और एनसीपी नेता अनिल देशमुख ने विवादित पुलिस अधिकारी Sachin Vaze को हर महीने रेस्टोरेंट, बार और पब से 100 करोड़ रुपए की वसूली का लक्ष्य दिया था। इस पत्र में एंटीलिया के बाहर बम का बम होने वाली कार से लेकर मनसुख हिरेन की मौत तक पे कई सवाल उठाए गए थे। इसके बाद अनिल देशमुख ने बयान जारी कर आरोपों का खंडन किया, जबकि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने इस पत्र की प्रामाणिकता पर ही प्रश्न खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि इस पत्र पर परमवीर सिंह के हस्ताक्षर नहीं थे और इसे जीमेल अकाउंट से भेजा गया था। उन्होंने कहा कि चूंकि ये अहस्ताक्षरित पत्र को परमवीर सिंह के आधिकारिक मेल से नहीं भेजा गया था, इसलिए संभव है कि ये पत्र पूरा का पूरा फेक हो। सुधीर सूर्यवंशी जी ने यहाँ पे ट्वीट करते हुए बताया है, मैं आपको ट्वीट भी इनका दिखाता चलता हूँ क्योंकि भाई ये चीज़ों को साक्ष्य के साथ सामने रखना सही रहता है। ये तो इसमें ये लिखते हैं, CMO Maharashtra is trying to contact Parambir Singh and checking the authenticity of the letter. ये किया है सुधीर सूर्यवंशी जी ने ट्वीट। आपको उल्टा दिख रहा होगा पर मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। The letter received from Paramveer three at the rate Gmail dot com email I D, while official I D given by Parambir Singh is Paramveer at the rate Hotmail dot com to the state government. तो यहाँ पे इन्होंने एक संशय जताया था कि भाई हो सकता है कि ये फेक हो। आगे लिखा है कि उन्होंने कहा कि परमवीर सिंह से संपर्क करने की कोशिश की जा रही है। शिवसेना सुप्रीमो ने कहा कि जिस मेल अकाउंट से पत्र आया वो अलग था, जबकि परमवीर सिंह का सरकारी मेल पूरी तरह से अलग है। इस बीच अनिल देशमुख ने एक नया विस्तृत बयान जारी कर दिया। इसमें उन्होंने अपने ऊपर लगे आरोपों को झूठा बताते हुए इसे उन्हें और एमवीए सरकार को बदनाम करने की साजिश करार दिया। अपने बयान में उन्होंने कहा कि मैं आपका ध्यान कुछ बिंदुओं की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं जिससे पता चलता है कि परमवीर सिंह झूठ बोल रहे हैं। सचिन वाजे की गिरफ्तारी के बाद वो इतने दिनों तक चुप क्यों थे? उन्होंने शुरू में ही कुछ क्यों नहीं कहा? मार्च 16 को उन्हें पता चला कि उनका ट्रांसफ़र किया जाना है और फिर अगले ही दिन से उन्होंने साजिशें शुरू कर दी। उन्होंने अपने करीबी एसीपी संजय पाटिल को कुछ प्रश्न व्हाट्सएप करके भेजे और बदले में मनपसंद उत्तर पाया। ये उनकी एक बड़ी साजिश का हिस्सा था जिसके माध्यम से वो सरकार को बदनाम करना चाहते थे। जो ये संजय पाटिल और उनके बीच की जो चैट है वो चैट मैं बस आपको कुछ ही देर में बताऊंगा। महाराष्ट्र के गृह मंत्री के बयानों में आरोप लगाया गया था कि 16 वर्षों से निलंबन की अवस्था में चल रहे सचिन वाजे को फिर से पदस्थापित करने का निर्णय परमवीर सिंह का ही था और अब खुद को बचाने के लिए वो इस तरह के आरोप लगा रहे हैं। उन्होंने परमवीर सिंह के आरोपों को आधारहीन बताते हुए साबित करने की, इन आरोपों को साबित करने की चुनौती भी दी है। उन्होंने कहा कि वो मानहानि का मुकदमा दर्ज कराएंगे। आगे वो कहते हैं कि सचिन वाजे फरवरी में ही सिंह से मिले थे और उस समय क्यों नहीं उन्होंने आखिर इस बारे में कुछ कहा। बकौल अनिल देशमुख का परमवीर सिंह को लगता है कि एंटीलिया मामले में वो मुसीबत में है तो उन्होंने महाविकास अघाड़ी मतलब एमवीए सरकार को ब्लैकमेल करने के लिए आरोप लगाए हैं। इस तरह से मुख्यमंत्री और गृहमंत्री ने एक दूसरे का विरोधाभासी बयान जारी किया। इसके कुछ ही देर बाद परमवीर सिंह ने मीडिया से कहा कि ये पत्र उन्होंने ही भेजा है और अब वो इसके हस्ताक्षरित कॉपी पुनः सेंड करने जा रहे हैं। मतलब जो एक साइन के ऊपर जो पूरा चक्कर बस रहा था वो उसको ख़त्म कर देंगे वो। इसके बाद कयासों का अंत हुआ और मीडिया में परमवीर सिंह द्वारा हस्ताक्षरित पत्र भी जारी हो गया जो उन्होंने मुख्यमंत्री ठाकरे को भेजा है। मुंबई कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष संजय निरुपम ने कहा कि अगर परमवीर सिंह के आरोप सच्चे हैं तो सवाल एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार से पूछा जाना चाहिए जो एमवीए सरकार के सूत्रधार हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस को इस मामले में अपना स्टैंड स्पष्ट करना चाहिए। परमवीर सिंह ने चिट्ठी में यह भी लिखा कि सचिन वाजे ने उन्हें बताया था कि अनिल देशमुख ने उनसे हर महीने जेल से रेस्टोरेंट, होटल, बार आदि जगहों से 100 करोड़ रुपए एकत्रित करने के लिए कहा है, जहां से कि आप हर महीने मतलब उनके मुताबिक गृहमंत्री वाजे ने गृहमंत्री ने वाजे को बताया था कि मुंबई में लगभग 1750 बार, रेस्टोरेंट, हुक्का बार ये सब जगह हैं जहां से 2-3 लाख रुपए एकत्रित किए जाएं तो हर महीने के 40 से 50 करोड़ मिल जाएंगे, बाकी कलेक्शन अन्य माध्यमों से किया जा सकता है। इस प्रकरण पर पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा था कि पूर्व कमिश्नर ने जो आरोप लगाए हैं वे बेहद गंभीर हैं। मैं मानता हूं कि जिलेटिन की छड़ें मिली हैं, इससे भी ज़्यादा विस्फोटक ये आरोप है। उनके अनुसार इन आरोपों को गंभीरता से इसलिए भी जांच होनी चाहिए क्योंकि ये आरोप कार्यरत डीजी ने लगाए हैं। इन आरोपों की पुष्टि करने के लिए उन्होंने व्हाट्सएप चैट या एसएमएस चैट भी लगाई है, जिससे ये स्पष्ट होता है कि रेस्टोरेंट बार से पैसा जमा करने के लिए कहा गया था। अब मैं आपको उस चैट के बारे में जानकारी बता देता हूँ जो चैट रिवील की गई है। तो मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर और महाराष्ट्र के डीजी होमगार्ड परमवीर सिंह के उस पत्र से बवाल मचा हुआ है जिसमें उन्होंने राज्य के गृह मंत्री और एनसीपी नेता अनिल देशमुख पर विवादित पुलिस अधिकारी सचिन वाजे के माध्यम से प्रतिमाह 100 करोड़ रुपए की वसूली की कोशिश के आरोप लगाए हैं। सबूत के रूप में परमवीर सिंह ने एसीपी संजय पाटिल के साथ व्हाट्सएप पर हुई बातचीत का हवाला दिया गया है। जानिए क्या है उस चैट में। इस चैट की शुरुआत में परमवीर सिंह के ये पूछने से होती है कि जब पाटिल ने होम मिनिस्टर सर से फरवरी में मुलाकात की थी तो उन्होंने बार व ऐसे संस्थानों के बारे में क्या कहा था और कुल कितनी रकम की उगाही की बात की थी। जब उधर से कुछ मिनट तक कोई जवाब नहीं आता तो परमवीर सिंह अर्जेंट प्लीज़ का मैसेज भेजते हैं। इस पर पाटिल जवाब देता है कि मुंबई में ऐसे 1750 व अन्य प्रतिष्ठानों से तीन तीन लाख की उगाही की बात हुई थी। व्हाट्सएप चैट जो है वो इस प्रकार है। अब जो व्हाट्सएप चैट सामने आई है वो मैं आपको एक तस्वीर के माध्यम से दिखाता हूँ, शायद आपको क्लियर ना दिखे। मैं इसको ट्वीट कर दूंगा तो आप मेरे ट्विटर अकाउंट जो कि ये दिया हुआ है, जो आपको दीवार पे दिख रहा है ना, ये मेरा ट्विटर अकाउंट है, आप इस पर जाके देख सकते हैं। वो मैं आपको उस चैट को रिट्वीट कर दूंगा तो आपको वहाँ पे दिख जाएगी। बाकी मैं आपको पूरी चैट पढ़ के सुना रहा हूँ तो आपको जो अधिकतर बातें क्लियर होने की हैं वो बातें तो क्लियर हो ही जाएंगी। तो ये श्रद्धा सेठी नाम के एक अकाउंट से ये जो चैट है पूरी सामने आई है, WhatsApp chat between PBS and Patil. ये वो चैट है पूरी इंग्लिश में, मैं इसको ट्वीट करके आपको बता दूंगा। सबसे पहले एसीपी पाटिल लोग लिखते हैं, हर महीने कुल 50 करोड़ की वसूली मिस्टर पलांडे ने 4 मार्च को डीसीपी भुजबल एनफोर्समेंट के सामने ऐसा कहा था। परमवीर सिंह बोलते हैं तो इससे पहले आप एचएम सर से कब मिले थे? पाटिल बोलते हैं हुक्का ब्रीफिंग से 4 दिन पहले। फिर सिंह बोलते हैं वाजे और एचएम सर की बैठक की तारीख क्या थी? पाटिल बोलते हैं सर मुझे सटीक तारीख याद नहीं है। फिर सिंह बोलते हैं आपने कहा था कि आपकी बैठक से कुछ ही दिनों पहले। पाटिल बोलते हैं हाँ सर, लेकिन ये फरवरी से ख़त्म होने से पहले की बात है। परमवीर सिंह बोलते हैं पाटिल मुझे कुछ और सूचनाएं चाहिए, क्या वाजे एचएम सर से मुलाकात करने के बाद तुमसे मिला? पाटिल बोलते हैं हाँ सर वो मुझसे मिला था। फिर सिंह बोलते हैं क्या उसने तुम्हें कुछ बताया कि एचएम सर से क्यों मिला था? तो पाटिल बोलता है उस बैठक का उद्देश्य जैसा कि मुझे बताया गया था कि यह था कि मुंबई में 1750 प्रतिष्ठान हैं और प्रत्येक से 3 लाख की वसूली के बाद ये आंकड़ा 40-50 करोड़ के बीच होगा। सिंह बोलते हैं एचएम सर ने आपसे भी ये बात कही थी? पाटिल बोले 4 मार्च को उनके पीएस पलांडे ने मुझसे ऐसा कहा था। फिर सिंह बोलते हैं हाँ आपकी पलांडे से मुलाकात हुई थी। पाटिल बोले हाँ सर मुझे बुलाया था। तो ये जो ट्वीट में जो पूरी चैट सामने आई है इस प्रकार की चैट है जिसमें कि कुछ पैसों के लेन देन की बात हो रही है। परमवीर सिंह के पत्र की एक और बड़ी बात यह है कि उन्होंने इस पूरे प्रकरण के साथ साथ दादर एंड नागर हवेली लोकसभा क्षेत्र से 7वीं बार सांसद बने मोहन डेलकर की आत्महत्या वाले मामले का भी जिक्र किया है। उन्होंने कहा कि सुसाइड नोट के हिसाब से दादर एंड नागर हवेली में अधिकारियों द्वारा प्रताड़ित किए जाने की बात लिखी थी, लेकिन गृह मंत्री देशमुख उन पर बार बार केस रजिस्टर करने का दबाव बना रहे थे और नहीं चाहते थे कि वो इस पर वकीलों की राय लें। उन्होंने आरोप लगाया कि पिछले कुछ महीनों में राज्य के गृह मंत्री ने दयानेश्वर स्थित अपने आवास पर कई पुलिस अधिकारियों को बुलाया है और उन्होंने कहा कि किसी खास प्रकरण में उन्हें पांच को उन्हें जांच को किस दिशा में ले जाना है। परमवीर सिंह ने इसे अवैध और न्यायपालिका का उल्लंघन बताया। उन्होंने आरोप लगाया कि सिर्फ वाजे ही नहीं बल्कि कई अधिकारियों को अपने आवास पर बुलाकर देशमुख ने कलेक्शन टारगेट दिए थे। जबकि अनिल देशमुख का कहना है कि अब परमवीर सिंह को लगता है कि एंटीलिया मामले में मुसीबत में है तो उन्होंने महाविकास अघाड़ी सरकार को ब्लैकमेल करने के लिए ये सारे आरोप लगाए हैं जो कि झूठे हैं। सीएम उद्धव ने पत्र को प्रमाणिकता पर सवाल उठाए। सीएम व गृह मंत्री ने एक दूसरे को विरोधाभासी बयान जारी किया। इससे कुछ ही देर बाद परमवीर सिंह ने मीडिया से कहा कि ये पत्र उन्होंने ही भेजा है और वो इसकी हस्ताक्षरित कॉपी पुनः सेंड करने जा रहे हैं, जो कि उन्होंने सिग्नेचर करके फिर भेज भी दी, जिससे कि ये चीज़ पूरी सत्यापित हो गई कि भैया ये परमवीर सिंह ने ही सारे आरोप लगाए हैं। अब काफ़ी सारे उलटफेर हैं जो सामने आने की बात चल रही है। शरद पवार ने कहा है कि भाई जांच की जाएगी, लेकिन जांच होम मिनिस्टर जिनके ऊपर पूरे आरोप लगे हैं उन्हीं के अंडर में अगर होगी तो वो कैसे सही तरीके से हो सकती है, इस पर भी लगातार सवाल उठेंगे। लेकिन इन चैट के सामने आ जाने से कोई बहुत बड़ा ही बहुत ज़्यादा चीज़ें सामने नहीं आई, क्योंकि चैट को इतना ऑथेंटिक माना ही नहीं जाता है आज के टाइम में। लेकिन हाँ, सबूत के तौर पे आप उसको देख सकते हैं, चीज़ों को आगे बढ़ाने के उससे आप देख सकते हैं, लेकिन एकदम ठोस सबूत नहीं माना जाता है। उम्मीद करता हूँ जो बात मैं आपको समझाना चाहता था आप समझ गए होंगे। कई सारी बड़ी चीज़ें हैं जो अब इस मामले में निकल के सामने आने वाली हैं। अगर आप भी अपनी कोई बात मुझ तक पहुंचाना चाहते हैं तो comment सेक्शन के माध्यम तक माध्यम से आप पहुंचा सकते हैं, या फिर ये मेरी इंस्टाग्राम और ट्विटर का हैंडल है at the rate yournaman, आप इस पर ही मुझे मैसेज कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।